तो दोस्तों एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं लॉ की। जी हाँ, जितने भी कैंडिडेट्स हैं या फिर पार्टिसिपेंट्स हैं जो लॉ से डिग्री करना चाह रहे हैं, ग्रेजुएशन करना चाह रहे हैं या करियर अपना लॉ में बनाना चाह रहे हैं, तो ये जो चैनल है ये डेडिकेटेड टू लॉ है। मतलब यहाँ सारी जानकारी कॉलेजेस, कोर्सेज और करियर से जुड़ी लॉ से रिलेटेड आपको मिलने वाली है। दोस्तों मैं शेयर करना इसको नहीं भूलना है और चैनल भी सब्सक्राइब करना है ताकि सारी जानकारी आपके लिए आपको यही मिल जाए सबसे पहले। फिलहाल हम जो बात कर रहे हैं वो सारे एन एल यूज़ पर डिस्कशन कर रहे हैं, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट एन एल यूज़ हैं जिनको बच्चे सबसे पहले प्रेफर करना चाहते हैं और इसके लिए अच्छी खासी CLAT की प्रिपरेशन करके हमें अच्छी रैंकिंग लानी पड़ जाती है। सो, इसी श्रृंखला में, इसी कड़ी में हम आज जो डिस्कस करने वाले हैं वो हम हिमाचल प्रदेश या एन एल यू शिमला की बात करने वाले हैं। एक तो वादियों घटाओं वाला कैंपस है यार, मज़ा आ जाता है बात देखने में। लेकिन हाँ ये है कि अभी वहाँ वो कैंपस जो है वो नए एन एल यूज़ में शुमार है और अभी एक आध दो बैच ही निकले हैं, बहुत अच्छे परफॉर्मेंस है नहीं अभी, हाँ, लेकिन धीरे धीरे ग्रूम होते चले जाएंगे। तो भाई आखिर तक इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे इनके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स पे और भाई आपके लिए क्या अच्छा हो सकता है, अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो क्या क्या चीज़ें आपको जाननी चाहिए ये आपको पता चल जाएगी। साथ ही साथ अपनी प्रोफाइल पे और कुछ बेस्ट आप जाना चाह रहे हैं तो नीचे Profile Analysis Form भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिसको फिल करके आप जानकारी ले सकते हैं, तो उसको फिल करना नहीं भूलना है, ठीक है। चलिए हम बात करें हिमाचल प्रदेश में शिमला में ये कैंपस स्टैब्लिश्ड है, तो भाई ऑब्वियसली बात है स्टेट गवर्नमेंट एक एक्ट पारित करके इस यूनिवर्सिटी को, लॉ यूनिवर्सिटी को स्टैब्लिश्ड करेगी। 2016 का एक्ट 16 था जो स्टेट लेजिस्लेचर ने पास करके इस का स्टैब्लिशमेंट करा था। ये यूजी के कोर्सेज बीए और बीएससी, बीकॉम एलएलबी और पीजी के कोर्सेज एलएलएम कोर्सेज अभी तक कंडक्ट करा रहे हैं। पीएचडी का भी आगे चल के धीरे धीरे ये कोर्सेज कंडक्ट कराएंगे। ऐसे कोर्सेज ये कंडक्ट करा ही रहे हैं। पहले शुरुआती तौर पे इन्होंने हिमाचल प्रदेश में खुद का सीईटी लिया था, मतलब एंट्रेंस टेस्ट लिया था, जिस पे इन्होंने बच्चों को, हाँ, पहले सेशन के लिए 18-19 वाले सेशन के लिए इन्होंने क्या किया था बच्चों को, हाँ, फिर अभी तो कंसोर्टियम में शामिल हो ही गए हैं, तो अब CLAT के बेसिस पे आपको एडमिशन यहाँ पे मिलने वाला है। पीएचडी प्रोग्राम्स भी इन्होंने धीरे धीरे स्टार्ट कर दिया। हालांकि इसमें हम बात करें तो भाई 2016 शिमला स्टैब्लिशमेंट है, शिमला जगह कैंपस है और कैंपस की साइज़ बहुत बड़ी नहीं है, 10 एकड़ में ही फैला ये कैंपस है, लेकिन 10 एकड़ भी कम नहीं होता। यहाँ बहुत सारी फैसिलिटीज़ आपको मिलने वाली हैं। बीसीआई यानी बार काउंसिल ऑफ India, इसका आपको रिकॉग्निशन है, एफिलिएशन है बोल सकते हैं आप, ताकि कोर्सेज कंडक्ट करा। यूजीसी, यूजीसी यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो आपको ग्रांट वगैरह यूनिवर्सिटीज़ को प्रोवाइड कराती थी। So modes of education full time courses ही अभी अवेलेबल हैं, ऑब्वियसली बात है यहाँ पे। और नंबर ऑफ कोर्सेज जो है वो 3 कोर्सेज ये एक स्ट्रीम में यानी लॉ की स्ट्रीम में ये कंडक्ट करा रहे हैं, अभी ऑफर कर रहे हैं बच्चों को। नंबर ऑफ सीट्स 150 हैं टोटल।
इनकी ऑफिशियल वेबसाइट जहां पूरी जानकारी आप आगे चल के ले पाएंगे वो H P N L U dot A C dot I N है, जहां आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। कोएड ये जेंडर इनटेक है इनका, यानी बॉयज़ और गर्ल्स साथ में पढ़ते हैं। एप्लीकेशन ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों स्वीकार किए जाते हैं। जनरली ऑनलाइन को फोकस इसलिए किया जाता है क्योंकि डिजिटल हो रहा है India. और टोटल फैकल्टी काउंट अठारह से ज़्यादा फैकल्टीज़ हैं जो भाई अच्छी खासी एक्सपीरियंसड है प्रैक्टिशनर पे, जो बच्चों को गाइड कर देते हैं, है ना, उनके करियर को संभालने का काम करें। रैंकिंग देखो यार नया है तो अभी ज़्यादा इनने पार्टिसिपेट किया नहीं है एन आई आर एफ वगैरह में, और पुराने जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है वो उनने भी अभी ऐसी कोई रैंकिंग शुमार इनकी करी नहीं है। लेकिन हाँ, एक आध साल में नेक्स्ट ईयर आपको ज़रूर इनकी रैंकिंग मिल जाने वाली है। कोर्सेज और इनके फीस स्ट्रक्चर की बात करें तो ये भाई मैंने बता ही दिया है, यूजी और पीजी और पीएचडी कोर्सेज कंडक्ट करा रहे हैं, लेकिन अभी शुरुआत जो है वो यूजी पीजी की है। सो B L L B, B B L L B, ये जो कोर्सेज हैं इंटीग्रेटेड प्रोग्राम पाँच साल के लॉ के हैं और इसमें लगभग छः लाख रुपए की फीस है पाँचों सालों की, यानी आप मान के चलिए सवा लाख करीब और क्या उसके आसपास, एक बीस एक बीस मान लो, बट ठीक है। और इसके लिए क्या करना होता है आपको ट्वेल्थ क्लास पास करनी, फिर पचास परसेंट मार्क्स जो CLAT के लिए एलिजिबिलिटी है, है ना, और उस CLAT के एग्जाम में अच्छी आपको क्या लेके आनी है, रैंकिंग लेके आनी, तब जाके आपको मिलने वाला है। उसके अलावा फिर आप जाएंगे सो एल एल एम कर सकते हैं, ये पीजी है, साल दो साल की, डिपेंड करता है कौन सा स्पेशलाइजेशन आप ले रहे हैं। CLAT के बेसिस पे ग्रेजुएशन पचास परसेंट के मार्क्स और CLAT में अच्छे मार्क्स लेके आए तो आपको यहाँ पे एडमिशन मिलने वाला है। बीएससी का एक कोर्स अभी इन्होंने टेम्परेली स्टार्ट किया, सिंपल बीएससी है ये, एलएलबी वगैरह उसमें आप फिर बाद में बीएससी एलएलबी कंडक्ट करवा देंगे आगे चल के। तो ये कोर्सेज हैं। प्लेसमेंट की बात कर लें तो अभी <laughs> ऑब्वियस सी बात है दो हज़ार सोलह में स्टैब्लिश हुआ है इनका, अठारह उन्नीस का जो है वो पहला बैच निकला है, अभी निकला क्या चल ही रहा है एक प्रकार से, तो अभी बैच कंप्लीट हुआ नहीं है और बैच कंप्लीशन नहीं हुआ है तो रिकॉर्ड्स कैसे आ जाएंगे प्लेसमेंट के। हाँ, एक दो सालों में आपको जैसे ही कंटिन्यूएशन बनेगा आपको प्लेसमेंट के रिकॉर्ड्स मिल जाएंगे। और होप यही है कि भाई यहाँ से अच्छे प्लेसमेंट के रिकॉर्ड निकले ताकि वादियों और घटाओं का मौसम तो रहे और बच्चे भी यहाँ पर शुमार जाएं और अच्छे प्लेसमेंट के साथ अपना करियर निखार लें। फैसिलिटीज़ की बात करें तो वो सारी फैसिलिटीज़ मूट कोर्ट इंपॉर्टेंट है भाई, लॉ के लिए तो ज़रूर इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ यहाँ पर लाइब्रेरी, क्योंकि रिसोर्सेज की ज़रूरत है हमें, hostel, sports complex, gymnasium, shuttle service, others, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाने वाली। ये, ये, ये फैसिलिटी नहीं, ये यूटिलिटीज़ हैं, है ना, और ऑब्वियसली बात है इनसे ओवरऑल डेवलपमेंट बच्चों का होने वाला है। सो ये सारी चीज़ों के साथ हमने जो मेन मेन इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं वो हमने एन एल यू शिमला के डिस्कस कर लिया। भैया बाकी के जो एन एल यूज़ हैं उस पर भी हम डिस्कस करेंगे, एक एक वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं, तो आप जिनको टारगेट कर रहे हैं उनको देख लें भाई। मेरे ख्याल से तो सारे को देखना आपको ज़रूरी है ताकि आपके लिए क्या बेस्ट होगा ये आप जान सकें। इसके अलावा भी अगर अपनी प्रोफाइल पर बेस्ट आप जानना चाहते हैं, मान लीजिए देखिए अच्छी रैंकिंग नहीं आई CLAT में और एन एल यूज़ नहीं मिल रहा है, तो और भी ऑप्शंस हैं लॉ के और अच्छे अच्छे ऑप्शंस हैं, क्या हो सकते हैं वो आपके लिए कौन सा बेस्ट होगा ये जानने के लिए आपको नीचे प्रोफाइल एनालिसिस फॉर्म फिल करना होगा और उसको फिल करने के बाद हमारी टीम आपसे कोऑर्डिनेट करके आपको बताएगी आपके लिए क्या बेस्ट हो सकता है। तो भाई अगले वीडियो में अगली जानकारी के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.